ये पुडिज, वाल्कम बैक टू मैं चैनल महकता जाइका आज हम बनाने वाले हैं आलू मैथी की सबटी इसमें बहुत सारा आइरन होता है ये बहुत ही टेस्टी होती है एकदम क्रिस्पी, करारी इसे आप सफर में भी ले जा सकते हैं बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं इसे चाहें तो पूरी, पराठे, किसी के साथ भी इसका स्वाद बहुत ही लाजवाब लगता है और बच्चे अगर आप ये सबजी बनाएंगे तो उंगलिया चाट चाट कर खाएंगे तो आई ये शुरू करते हैं अज आयरन कडाई में ये सबजी बना रहे हैं और यहां मैंने Mustard Oil लिया है उसमें राई डाली है और जीरा डाला है ये कुछ हरीमिर्च और लसन काटा हुआ डाला है हरी प्याज यहां मैंने एड़ किये हैं और यह हरी मैथी के पत्ते साफ करके बहुत अच्छे से इसको तीन-चार पानी से दोल लिया था अब इसे हम इस ऑईल में डाल देंगे अभी मार्केट में यह ग्रीन मैथी आ तो रही है लेकिन थोड़ा सा कम आ रही है पर यह मैंने गार्डन में लगा रखी है आप जाहें तो इसे अपने गार्डन में खाली मैथी के सीट्स डालने हैं और बहुत लमबे टाइम तक यह मैथी आप उगा कर आ सकते हैं तो अफ घर पे जब दे वसमें लगा दें और इस मैथी को जरूर बनाए ये बॉयल के हुए आलू लिये हैं मैंने इसको भी हम आल में बून लेंगे क्योंकि इससे जो करारा पनाता है उससे सबजी का स्वाद बहुत ही अच्छा लगेगा तो इसे बहुत अच्छे से बून लेंगे यहां मैंने सर्सू के तेल का यूज किया है आप चाहें तो मुंखली का तेल भी यूज कर सकते हैं नमक और हल्डी डाल दिया है इसमें मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है अब यहां मैंने सूखा दनिया और लाल मिर्च पाउडर डाला है फिर अच्छे से मिला लेंगे देखिए मिंटो में आपकी लाजवाब सबजी बनकर तयार है कितना प्यारा इसका कलर आया है तो आप भी बनाईए और हैं फ्रेंट्स अगर पहली बार चैनल पर आये हैं तो सब्सक्राइब करने के लिए साइड में लगा बैल आइकन दबाएं लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने फ्रेंट्स और फामली के साथ जरू से शेयर करें थैंक यू थैंक यू पर वाचिंग